सुबे खाली पेट खाई इसकी सिर्फ दो पतियां और सुगर रोग को बेलकुल जड़ से खतम करें गारंटी के साथ 100% वरकी नमस्कार दोस्तों दोस्तों मदुमे की बीमारी में रक्त में सरक्रा की मातरा समानने से अधिक हो जाती हैं अभी तक इसका कोई भी सथाई इलाज हमारे सामने निकल कर नहीं आया है इसलिए अगर आपको डाइबटीज को कंट्रोल करना है तो अच्छा पोस्टिक आहार और अपने लाइफस्ट किसन भी बहुत अधिक हैं दोस्तों इस विमारी को घरेलू इलाज से काफी हद तक कम किया जा सकता है आईए जानते हैं मदुमे को घरेलू इलाज से कैसे आप सही कर सकते हैं आयुरुवेद विशेसगी फल सबजी और अलग-अलग पोदों की पतियों से बलड़ सुगर का स्तर कंट्रोल रखने और इंसुलिन के इस्तमाल की सरीर की शमता को बढ़ाने में बहुत अधिक कारगर मांते हैं और दोस्तों यदि आपका सरीर इंसुलिन को खुद से प्रडूस करेगा और उसका सही तरीके से इस्तमाल करेगा तब ही आप इसर डाइबटीज को हमेशा क गंट्रोल में रख सकते हैं यानि इस डाइबटीज रोग को बिलकूल जड़ से खतम कर सकते हैं दोस्तों आज की सुडियों में हम आपको ऐसी ही पतियों के बारे में बताएंगे जिनकी यदि आप सिर्फ दो पतियों का सेवन हर रोज सुबे खाली वेट करेंगे तब आपको इसके किसी भी त्रहें के कॉंपलिकेशन का भी सामना नहीं करना पड़ेगा तो आएए दोस्तों जानते हैं उन चमतकारी पतियों के बारे में जो इतनी चमतकारी हैं जो इस सुगर रोग को बेलकूल जड़ से खतम कर सकती हैं तुलसी की पतियों से डाइबटीज क का इलाज तुलसी की पतियां अगनास्य की बीटा कोशिकाओं की गतिविद्यों को स्चारू बनाए रखती हैं इससे ये कोशिकाएं सही मात्रा में इंसुलिन का उत्वाधन करती हैं और बलड सुगर का स्तर काबू में रहता हैं डाइबटीज पीड़ितों के लिए हर रो गुलकोश तेजी से उर्जा में तबदील होने लगती हैं पपीते के पत्ते लीवर बढ़ने किड़नी के खराब होने के खत्रे को कम करने में बेहददी कारगर हैं हर रोज सुबे पपीते की आठ से दस पतियां पानी में उबाल कर आपको पीना चाहिए नीम की पतियों से डायबटीज का इलाज आठ को गुलकोश सोखने से रोकने की अलावा नीम की पतियां इंसुलीन के इस्तमाल से सरीर की समता भी बढ़ाती हैं इसके सेवन को डायबटीज के दवाईयों पर निरवरता गटाने के लिए बहुत अधिक कारगर माना चाता है विसेसगे हर रीजों को आम का सेवन करने से बचने की सलहा देती हैं लेकिन इसकी पतियां बीमारी की रोक्ता में एहम भूमी का निभास कती हैं दरासल आम की पतियां गुलकोश सोखने की आत की समता को घटाती हैं इसे खून में सुगर का स्तरग कंट्रोल में रहता है आम की पतियां diabetes का इलाज कड़ी पत्ते में मुझूद iron, copper जैसे mineral नैसरप अगनाश्य की बीटा कोशिकाओं को नश्ट होने से बचाती हैं जिसे ये कोशिकाओं insulin का उत्पादन तेज कर देती हैं diabetes प्लितों के लिए हर रोज सुवेग खाली पेट 8-10 सकड़ी पत्ते चबाना बेहद अधिक फाइदेमंद हैं जामुन की पतियों से diabetes का इलाज जामुन की पतियों में मुझूद मायरलीन नाम के योगिक को खून में सुगर का स्तर गटाने में बेहद अधिक कारगर पाया गया है बलड सुगर बढ़ने पर सुवेग जामुन की 4-5 पतियां पीसकर पीना बहुत अधिक लाबदाई है एक गिलास पानी में खोड़ कर सुगर काबु में आ जाए तो इसका सेवन आपको बंद कर देना चाहिए गुडुमार की पतियों से डाइबटीज रोग काई आज अगनासे में इंसुलिन का उत्पाधन बढ़ाने वाले गुडुमार की पतियां सुगर के लिए बेहद उपियोगी हैं इसके सेवन से गुलकोज के उर्जा में तबदील होने की गती बढ़ती हैं मिठे की तलब सांत करने में भी इसे बेहद असरदार पाया गया है विशेसद्गे सुभे खाली पे गुडुमार की दो से तीन पतियां चबाने की सलहा देते हैं दोस्तों आपको इन में से कोई भी दो पतियों का प्रियोग कर सकते हैं यानि दो पोदों की पतियों का एक गुडुमार की कर सकते हैं तुलसी कर सकते हैं या पपीते की कर सकते हैं किसी भी दो पोदों की पतियों का आप सेवन सुरू करतीजे यदि आप इस सुगारो को कंट्रोल में रखना चाहते हैं और इस बीमारी के सभी त्रहें के कॉंप्लिकेशन से बची रहना चाहते हैं तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सेयर जुरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वडियो की नोटिपकेशन आतिरहे धन्यवाद दोस्तों